अप्लिकेशन और जावा तो जावा एक इतने बड़े लेवल पर यूज होता है जो सन मैक्रो सिस्टम है उसके रिपोर्ट के हिसाब से लगभग तीन बिलियन डिवाइसे जो जावा पर रन होता है या जावा का यूज करता है ऐज अ प्लैटफोर्म या आप कह लिजी ऐज प्लैटफोर्म अ प्लैटफोर्म् अ जो एगजान ङो इन devices कौन कौन से हो सकते हैं तो यह desktop applications हो सकते हैं desktop applications कौन कौन से हैं example जो भी आप use कर तो computer में ना बहुत सारे तो वह desktop application जो ज़्यादा commonly सब लोग जानते ही है appropriate reader, pdf files को read करने के लिए होता है media players, videos, audio चलने के लिए antivirus ने सारे desktop applications के examples हैं यह Java में बने होते हैं पुरिफ जो भी आपके जावा के फीचर्स हैं वो सारे फीचर्स को यूज करते हैं वेव अप्लिकेशन कौन कौन से हैं जैसे जो वेब साइट्स होते हैं जिसमें डेटाबेस से चीजिये यूज होते हैं IRCTC, IRCTC कितने बड़े लेवल पे लोगों को कैटर करता है, टिकेट बुकिंग में, कैंसलेशन सेम ताम पे हो रहा है, हना चार्ट पर पेर हो रहा है, तो इस ताब के बड़े लेवल के वेबसाइट को डेवलोप के जा रहा जावा हमाँ, enterprise application, enterprise मतलब बैंकिंग का हो गया, stock marketing का हो गया, यह सारे enterprise applications, mobile devices के application, embedded system, smart card, metro card हो गया, आपका ATM card हो गया, जितने smart cards है, robotics, games, यह सारे examples हैं, किसके, जहां पे यह apply हो रहा है, जावा, जावा का यूज किया जा रहा है, सार, desktop applications और enterprise applications में क्या difference है, थोड़ा बताईए, desktop application तो आपका, एक time पर एक ही use कर रहा है, ठीक है, एक time पर एक user use कर रहा है, उसको, आज कल तो बहुत सारे software बन रहे हैं, जिसमें आप multitasking कर सकते हो, multi users एक ही program पर काम कर सकते हैं, लेकिन अगर आप generally देखें, तो एक बार में एक ही program को run करेगा, एक ही user use करेगा, ने पote, पर एक बैर, इसला की हो गया की अब mobile में भी इंस्टोर कर लियाérica a little bit like a calendar, गया कम्यों कर लिया का मोर्य सफजे थोड़ा आज कव्ही का लिया अजक्रो और उफिचर के लिए ना, लेकिन भी देखें सबसे पहले manager ने verify किया ठीक है manager ने verify किया और manager ने verify किया तो जो यहाँ पर cashier बैठा वा for example तो cashier को same time पर update होना चाहिए कि यह verified जो यह transaction होने जा रहा है यह verified है by manager ठीक है यह तो मैं तो दो level के ले रहा हूँ लेकिन इससे multi-level होता ना multiple checking होती है कोई भी transaction होने से पहले तो वो same time पर real time पर वो चीजे वहाँ पर update हो रही है और साथ ही साथ यह head office में भी आपका account का जो भी है वहाँ पर जाके update हो जा रहा है ऐसा नहीं कि आप bank से transaction कर रहे है और ATM से कर रहे हो मानलो 5000 रुपय आपके account में है तो बैंक से भी 5000 रुपय निकाल लिए जाके ATM से भी निकाल लिए जैसे एक जगे से transaction होओ हर जगा जहां से सर्वर से connected है हर जगा update हो जाएगा की balance 5000 रुपीस आपका वहां से मानस हो जाएगा सर्ट अंटर्वाइज अप्लिकेशन क्या सर्वरस पर daw होते है जनरलिक तो सर्वर पर ही होते है ऐंटर्वररसuição ऐंटर्वरस क्या है बड़े बीजन्स सब्सक्राज यह बड़े बड़े बीजन्स सब्सक्राज ज़रूरर्य वह अठाशन को pista सिरे जिसके पस इक्राज़ tied सब्सक्राइब कर ले रहे हैं जो ततकाल वाले सिस्टम में बहुत सारे नियूज आये थे सब्सक्राइब कर ले रहे हैं तो पहले बुकिंग कर ले रहे हैं तो सब्सक्राइब किसी का अलग है कि रिक्वार्मेंट के साब से न क्या उनका परफस है अब कुछ जैसी हैं जो वेब सर्वर से कनेक्ट होके और इसका इंटरप्रैस सर्वर में लिंक खो रहा होगा तो कि कुछ चीजा रियल डेटा वहां से चाहिए होगा ना वो एक अलगी दुनिया है सर्वर की आप राइट सर्वर